Hello everyone, welcome to my channel. सब्जियाँ लगाने का फर्स्ट स्टेप होता है सीड्स का जर्मिनेशन, और कई लोगों को इसी में दिक्कत आती है, उनके सीड्स ही जर्मिनेट नहीं होते हैं और ऐसा खासकर बिगिनर्स के साथ होता है क्योंकि अक्सर वे कुछ गलतियाँ कर जाते हैं। तो आज हम इन्हीं गलतियों पर बात करेंगे। आज की वीडियो में मैं आपको फाइव पॉइंट्स बताऊंगी और अगर आप इन बातों पर ध्यान रख लेते हैं तो नेक्स्ट टाइम आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। सीड्स के जर्मिनेशन में आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है सीडलिंग मिक्स का सॉफ्ट नहीं होना। बीजों के अंकुरण के लिए सीडलिंग मिक्स का सॉफ्ट होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पर बीज लगाया जा रहा है, जिस मीडियम में हम बीज लगाते हैं उसका सॉफ्ट और हल्का होना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारा बीज अच्छे से अंकुरित हो पाएगा। क्योंकि देखिए, बीजों के अंकुरण में एक्चुअली प्रोसेस क्या होता है, पहले बीज में से एक छोटा सा अंकुर निकलता है जो कि रूट होती है और वो मिट्टी के नीचे जाती है, और उसके बाद जो उसका दूसरा पोर्शन है, जो दूसरा वाला छोर है, उसमें से दो पत्तियां निकलती हैं और वो पॉपअप होकर मिट्टी के ऊपर आती हैं। तो इस प्रोसेस में सीड हल्का सा मूवमेंट करता है। तो ये मूवमेंट अच्छी तरह से हो, इसके लिए ज़रूरी है कि जहाँ पर हमने उसे लगाया है वो बिल्कुल हल्का और सॉफ्ट होना चाहिए। अगर वो हार्ड होगा तो इस मूवमेंट में ही जो बीज है वो टूट जाएगा। उसका जो अंकुरण है बहुत सॉफ्ट होने की वजह से, बहुत नाजुक होने की वजह से मिट्टी अगर हार्ड होगी तो वो वहीं टूट जाएगा और अंकुरित नहीं हो पाएगा। यही कारण है कि सीडलिंग्स के लिए अलग से सीडलिंग मिक्स बनाया जाता है, अलग से सीडलिंग ट्रेज में डालने के लिए, और इसमें कोकोपीट का यूज़ किया जाता है क्योंकि कोकोपीट बहुत सॉफ्ट और हल्का होता है। तो कोकोपीट और गोबर की खाद या वर्मी कॉम्पोस्ट मिला करके आप मीडियम तैयार कर सकते हैं, या फिर कोकोपीट के साथ वर्मिकुलाइट या परलाइट मिला करके तैयार किया जाता है, या फिर किसी और भी तरह से आप कर रहे हैं। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि वो बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आप कोकोपीट का यूज़ करें, लेकिन हाँ, कोकोपीट सीडलिंग मिक्स के लिए बेस्ट ऑप्शन है। या फिर आप पहले सीडलिंग तैयार नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट कंटेनर्स में बीज डाल रहे हैं, क्योंकि सारी सब्जियों की पहले सीडलिंग तैयार नहीं की जाती है, कुछ हम डायरेक्ट डालते हैं, तो उसके लिए भी कंटेनर की मिट्टी सॉफ्ट होनी चाहिए। या फिर हम अगर बी, बीजों को जब हम फैला लेते हैं मिट्टी के ऊपर, उसके बाद जो हम मिट्टी ऊपर से कवर करते हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट होनी चाहिए, ताकि जो अंकुरण ऊपर आएगा, पत्तियां जो उसकी फूट करके ऊपर आएंगी, उनको ऊपर आने में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो। और इसके अलावा इस बात का ध्यान रखना है कि बीज के ऊपर जो हम मिट्टी की परत लगा रहे हैं वो कितनी मोटी होनी चाहिए, तो वो बीज के साइज़ के हिसाब से होनी चाहिए। अगर बड़े साइज़ के बीज हैं जैसे करेला, कद्दू, लौकी वगैरह के, तो इसमें हमें थोड़ी मोटी परत लगानी है।
आधा एक इंच मोटी परत हम लगा सकते हैं। लेकिन बिल्कुल छोटा बीज है, जैसे कि ये मैं अभी फूल गोभी के बीज लगा रही हूँ, फूल गोभी हो गया या फिर सरसों, इस तरह के जो बीज हैं, छोटे-छोटे बीज जिसके होते हैं, तो इसमें हमें बहुत हल्की सी परत लगानी, बिल्कुल जितना बीज का साइज़ होता है उससे बिल्कुल डबल साइज़ के सिर्फ आपको परत लगानी है। आप बहुत नीचे उसे डाल देंगे तो भी वो बीज बाहर अंकुरित होकर के नहीं आ पाएगा। देखिए मैं कितना हल्का हल्का इन्हें प्रेस कर रही हूँ, क्योंकि काफ़ी छोटे साइज़ के बीज हैं इसके, तो आपको बिल्कुल हल्का हल्का इसे अंदर की तरफ डालना है। तो सीडलिंग मिक्स का सॉफ्ट होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद सेकंड पॉइंट है सही मात्रा में पानी देना। तो सबसे पहले तो आप ये चेक करिए कि जहां आप सीड्स लगा रहे हैं उसका ड्रेनेज होल बिल्कुल सही होना चाहिए ताकि एक्स्ट्रा वाटर बाहर निकल सके। तो इसमें ना तो हमें ज़रूरत से ज़्यादा पानी देना है और ना ही ज़रूरत से कम पानी देना है, क्योंकि दोनों ही कंडीशंस में सीड्स ख़राब हो सकते हैं। जब एक बार हम सीड्स लगा लेते हैं उसके बाद एक बार हमें अच्छे से वाटरिंग करनी है और उसके बाद जब ज़रूरत हो तभी वाटरिंग करनी है। सिर्फ आपको इसमें नमी बनाए रखनी है। अगर आप मौसम के हिसाब से करिए, अगर मौसम में नमी है, बारिश जैसा मौसम है, ठंडक है मौसम में, तो आपको एक दो दिन भी आप पानी नहीं देंगे तो चलेगा। जो आपकी मिट्टी है उसमें हल्की सी नमी बनी रहनी चाहिए। बहुत ज़्यादा पानी देंगे, कुछ लोगों को ये होता है कि बस नियम है डेली पानी डालना है, चाहे ज़रूरत हो या ना हो, तो आपका बीज अंदर ही अंदर सड़ सकता है। और अगर आप पानी नहीं दे रहे हैं, बिल्कुल धूप में रख दिया है आपने उसे और बिल्कुल मिट्टी सूख गई है और बहुत ज़्यादा अगर आपकी मिट्टी सूख गई है तो भी आपका जो बीज है वो सॉफ्ट होने की वजह से उसका अंकुरण वो अंदर ही सूख जाएगा, बाहर नहीं निकल पाएगा। तो पानी का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, हल्की बस मिट्टी में नमी बनी रहनी चाहिए। अब तीसरा पॉइंट है सीड्स लगाने के बाद आप इसे रखते कहाँ हैं। कई बार गलत जगह पर रखने की वजह से भी सीड्स हमारे ख़राब हो जाते हैं। तो आप इसे बिल्कुल खुली जगह पर ना रखें जहाँ पर डायरेक्ट बहुत तेज़ सनलाइट आती हो और अगर तेज़ बारिश का मौसम है तो उसका पानी पड़ता हो, ऐसी जगह पर मत रखिए। हल्का सा शेडी एरिया में रखिए जहाँ पर एक दो घंटे की धूप लगती हो और बारिश का पानी डायरेक्ट ना पड़ता हो। और ख़ासकर तब जब आपने इस तरह से सीडलिंग ट्रेज में सीड्स लगाए हुए हैं, क्योंकि इसमें जो एक एक सेक्शन है वो काफ़ी छोटा है। जितना छोटा होगा उसमें उतनी ही कम मिट्टी होगी और वो उतनी ही जल्दी ड्राई हो जाएगी। तो हमेशा इन्हें थोड़ी सी शेड वाली जगह पर रखें जिससे कि तेज़ धूप और तेज़ बारिश से इनका बचाव हो सके। और ये देखिए, ये दूसरी ट्रे में भी मैंने सीडलिंग मिक्स भर करके तैयार कर लिया है। आज मैं इसमें प्याज की सीडलिंग करने वाली हूँ। फोर्थ पॉइंट है, अच्छी क्वालिटी के सीड्स लेना चाहिए हमेशा। और अच्छी क्वालिटी का मतलब है उसी सीज़न का नया बीज लें आप। कई बार पुराने बीज होने की वजह से भी उसमें नमी लग जाती है और बीज ख़राब हो जाते हैं। और इसका सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने लोकल सीड स्टोर से बीज परचेज़ कीजिए, आप वहाँ जाइए, क्योंकि लोकल लोकल सीड स्टोर्स पर आपको वही बीज मिलेंगे जो आपके एरिया में उगाए जाते हों, तो उसमें आपको जर्मिनेशन रेट अच्छा मिलेगा। और वहाँ पता करिए, हर सीज़न में नए बीज आते हैं और आप नया बीज लेकर के आइए। जब हम तुरंत नए बीज परचेज़ करके लाते हैं तो उसमें जर्मिनेशन रेट बहुत अच्छा रहता है, मेरा अपना ये एक्सपीरियंस है। और अगर आप पुराने बीज रखे हुए लगा रहे हैं तो वो बीज कई बार ख़राब हो जाते हैं। हालांकि आप लगा सकते हैं अगर आपने अच्छे से संभाल करके रखे हुए हों तो। कई बार ऑनलाइन के चक्कर में भी बीज ख़राब आ जाते हैं। तो मेरी तो यही सलाह है कि आप अपने लोकल में आपको जो भी बीजों की दुकान हो, हर एरिया में बीज की दुकान होती ही है, आप वहाँ से परचेज़ कीजिए। मैं खुद पुराने बीज भी यूज़ करती हूँ, उन्हें मैं अच्छी तरह से एयर टाइट करके रख लेती हूँ। पहले मैं उन्हें लगा करके देखती हूँ, अगर नहीं निकलते हैं या फिर कम पड़ जाते हैं तो मैं नए मंगाती हूँ। देखिए ये मैंने गोभी के नए बीज मंगा करके लगाए हैं और देखिए कितना अच्छा जर्मिनेशन हुआ है। और मैंने लाल भाजी के भी लगाए थे, देखिए इस टब में, और इसमें देखिए कितना अच्छा जर्मिनेशन रेट आया है। ये देखिए सारे के सारे लगभग बीज निकल आए हैं और कुछ अभी निकल ही रहे हैं। देखिए काफ़ी छोटे छोटे हैं और रेड कलर के हैं ना, मिट्टी के कलर के हो गए तो इसलिए ये अच्छी तरह से दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये देखिए, और तीसरे दिन ही ये निकल आए हैं, जबकि लगाने के एक घंटे बाद ही बहुत तेज़ बारिश हो गई थी, तो उसकी वजह से भी बीज थोड़े से ना डिस्टर्ब हो जाते हैं। लेकिन उसके बाद भी देखिए बहुत अच्छे बीज निकले हैं। तो ये होता है अगर आप नए बीज लगाते हैं तो। अब फिफ्थ और लास्ट पॉइंट है सीज़न के अकॉर्डिंग सीड्स ना लगाना। ये गलती अक्सर बिगिनर से हो जाती है, उन्हें नहीं पता होता है कौन से सीज़न में कौन सी सब्जियों के बीज लगाने हैं और उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। हर वेजिटेबल को लगाने का अपना एक सीज़न होता है, टाइम होता है, उस अकॉर्डिंग अगर आप सीड्स लगाते हैं तो आपका जर्मिनेशन रेट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। कई बार आपने देखा होगा कि चार चार पाँच पाँच महीने से सीड्स कंटेनर्स में पड़े होते हैं, लेकिन वो जर्मिनेट नहीं होते हैं। जब उनका टाइम आता है, उनका अपना सीज़न आता है, उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर हो जाता है, तो वो अपने आप जर्मिनेट हो जाते हैं। तो ये इसीलिए होता है क्योंकि हर बीज के जर्मिनेट होने का एक टाइम होता है। तो गलत टाइम पर बुआई करने से भी बीज अंकुरित कई बार नहीं होते हैं। अब जो बिल्कुल ठंड में लगाई जाने वाली सब्जियां हैं उसे आप गर्मी में लगा देंगे तो वो जर्मिनेट नहीं होंगे, होंगे भी तो बस थोड़े दिनों बाद ही वो ख़त्म हो जाएंगे। तो हमेशा किस सीज़न में कौन से बीज लगाए जाते हैं उसका पता करके ही आप बुआई कीजिए, तो आपके बीज ज़रूर अंकुरित होंगे। तो बस इन अगर पांच बातों का आप ध्यान रख लेते हैं, ये पांच गलतियां अगर आप नहीं करते तो आपको seed germination में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आती है, ज़रा भी हेल्पफुल लगती है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.